इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं personal loan tax benefits के बारे में। जी हाँ, कि पर्सनल लोन के ऊपर आपको कैसे tax benefit मिलता है, इंटरेस्ट का, प्रिंसिपल का कैसे आपको टैक्स का बेनिफिट मिलेगा, प्लस लाइव दिखाने वाला हूं कि इनकम टैक्स फाइलिंग करते वक्त ये tax benefit आपको कहां पे शो करने हैं। गाइस पहले बात कर लेते हैं कि क्या पर्सनल लोन यहाँ पे टैक्सेबल होता है। तो देखिए पर्सनल लोन आपकी इनकम नहीं है तो ये टैक्सेबल नहीं होता है। प्लस इसका जो tax benefit है वो डिपेंड करेगा कि इस लोन को आपने कहाँ पे यूज में लिया है। जी हाँ, तो ये यूज केस के ऊपर डिपेंड करता है। सोर्स ऑफ the जो लोन्स है वो बैंक्स हो सकता है, एनबीएफसी होता है और फैमिली और फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गाइस जो पहला यूज केस है जहां पे आपको टैक्स का बेनिफिट मिलता है, अगर आप किसी प्रॉपर्टी, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के अंदर अगर आप इन्वेस्ट करते हो, कंस्ट्रक्शन के अंदर यहाँ पे यूज में लेते हो, या फिर आपने नई प्रॉपर्टी एक्वायर की है, रिपेयर या फिर मेंटेनेंस के अंदर यूज में लेते हो, तो वहां पे आपको टैक्स का बेनिफिट मिलता है। तो देखिए वहां पे अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं, अगर आपका खुद का घर है, खुद आप रहते हैं, तो दो लाख रुपए तक का डिडक्शन मिलता है। वहीं पे अगर आपने रिनोवेट कराया है घर को तो थर्टी थाउजेंड रुपीज तक की यहाँ पे लिमिट है। वहीं पे अगर वो प्रॉपर्टी रेंट के ऊपर है तो कोई भी लिमिट नहीं है, जितना भी आपका इंटरेस्ट का डिडक्शन है फुल्ली यहाँ पे आप क्लेम कर सकते हो। इसके अलावा एटीसी के अंदर डेढ़ लाख रुपए तक का आपको प्रिंसिपल का भी डिडक्शन मिल जाता है। तो देखिएगा इस बात करते कि यहाँ पे आपको आईटीआर फाइलिंग में कैसे दिखाना है। तो जब आप अपनी आईटीआर फाइल करते हैं तो income from the house property का कॉलम आता है, इसके अंदर आपको ऐड बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको सेल्फ ऑक्यूपाइड और let out दोनों का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके अंदर आपको interest payable on the borrow capital का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे दो लाख रुपए तक का डिडक्शन आपका अलाउ रहता है। इसके अलावा गाइस आपका एटीसी का जो चैप्टर सिक्स ए का डिडक्शन होता है वहां पे आपको डेढ़ लाख तक का डिडक्शन अलाउ है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा डेढ़ लाख मैक्सिमम लिमिट है, जिसमें आपके एलआईसी के प्रीमियम वगैरह, प्रोविडेंट फंड वगैरह, बच्चों की फीस वगैरह, पांच साल की एफडी, ये सारी चीजें यहाँ पे कंक्लूड हो जाती है। अब देखिएगा गाइस जो पर्सनल लोन होते हैं वो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर मिलते हैं, लेकिन क्या आपको लोन्स अगेंस्ट Mutual Funds के बारे में पता है? तो guys loans against mutual fund जो है सिर्फ नौ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट से स्टार्ट हो जाता है और विद इन the two our आप अपने घर बैठे जो है यहाँ पे ले सकते हैं। चलिए गाइस इसके यहाँ पे मैं नॉर्मल पर्सनल लोन और लोन अगेंस्ट म्यूचुअल फंड के यहाँ पे मैं आपको बेनिफिट समझाता हूँ। मान लीजिए अगर आपने ढाई लाख रुपए का लोन लिया दो साल के लिए, तो पर्सनल लोन के अंदर अगर पंद्रह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट होता तो चालीस हजार रुपए से भी ज्यादा का आप इंटरेस्ट पे कर चुके होते हैं। वहीं पे अगर मैं लोन्स अगेंस्ट म्यूचुअल फंड की बात करूं, मान लीजिए nine point nine five percent का रेट ऑफ इंटरेस्ट होता तो सिर्फ छब्बीस हजार रुपए का इंटरेस्ट आपका जाता और चौदह हजार रुपए से भी ज्यादा का आपको इंटरेस्ट का बेनिफिट मिलता। और गाइस बेस्ट पार्ट बताओ, यहाँ पे आपके जो Mutual Funds थे वो भी आपको लगातार रिटर्न देते रहते और इफेक्टिवली आपके जो लोन की जो कॉस्ट है वो अल्टीमेटली जीरो हो जाती। चलिए गाइस समझाता हूं कि ये काम कैसे करता है। तो देखिए नॉर्मली लोन अगेंस्ट जो Mutual Funds है वो सिंपली आपको म्यूचुअल फंड को कोलेटरल रख के उसके अगेंस्ट में आप लोन उठा सकते हैं। म्यूचुअल फंड का गाइस जो कोलेटरल होता है वो कंप्लीटली यहाँ पे डिजिटली होता है without any redemption, just like the holding. तो आपके जो यूनिट्स होते हैं उसके ऊपर आपको कंटिन्यूअसली यहाँ पे रिटर्न वगैरह मिलता रहता है।
और गाइस ये लो जो लोन है वो ओवरड्राफ्ट की तरह भी काम करता है, जब चाहे लोन ले लो और जब चाहे आप वापस कर सकते हो। अब गाइस ये तो यार समझ लिया, लेकिन अप्लाई कहाँ पे करना है? तो गाइस इसके लिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा वॉल्ट मनी। वॉल्ट मनी पे गाइस आपको पच्चीस हजार रुपए से लेकर दो करोड़ तक का लोन जो है अगेंस्ट द Mutual Funds मिल जाता है और इंटरेस्ट रेट जो है सिर्फ नौ परसेंट से स्टार्ट होती है। पांच मिनट में गाइस हंड्रेड परसेंट डिजिटल पेपरलेस पूरा का पूरा प्रोसेस है। यहाँ पे आपका कोई भी सिबिल चेक नहीं होता, ना ही कोई हिडन चार्जेस है, जीरो प्री पेमेंट और फोरक्लोजर भी चार्जेस है। तो गाइस देर किस बात के, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, अभी जाकर वॉल्ट मनी के ऊपर अपनी एलिजिबल जो है अवेलेबल लिमिट को चेक कीजिए, वो भी फ्री ऑफ द कॉस्ट, जिसके अंदर कुछ ही सेकंड्स यहाँ पे लगने वाले हैं। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे लोन के सेकंड tax benefit की। तो अगर देखिए, अगर आपने पर्सनल लोन को एजुकेशन से रिलेटेड यहाँ पे यूज में ले रखा है, चाहे अपने लिए, अपनी स्पाउस के लिए, अपने बच्चों के लिए, तो गाइस उसका इंटरेस्ट का डिडक्शन आप एटीई वाले कॉलम के अंदर क्लेम कर सकते हैं। ये आठ साल तक के लिए रहेगा या फिर जब तक आपका लोन रीपे नहीं हो जाता, मतलब दोनों में से जो भी अर्लियर होगा। और गाइस इसका डिडक्शन भी आपको जो है चैप्टर सिक्स ए के अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एटीई करके सेक्शन होता है और इसके अंदर कोई भी लिमिट नहीं है, जितना भी आपका इंटरेस्ट बनता है पूरे साल भर के अंदर उतना आप यहाँ पे डिडक्शन क्लेम कर सकते हो। तीसरा गाइस जो यूज केस है वो सिंपली तरीके से बिजनेस का है। तो अगर आपने पर्सनल लोन को जो है कोई बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए या एक्सपेंड करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए अगर आपने ले रखा है, तो उसके इंटरेस्ट का जो एक्सपेंस है वो आप जो है एज अ खर्चा दिखा सकते हो अपने बिजनेस के अंदर। सो गाइस सिंपली तरीके से जब आप अपनी आईटीआर यहाँ पे थ्री फाइल करते हैं तो आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है उसके डेबिट साइड के अंदर आपको यहाँ पे इंटरेस्ट का डिडक्शन बेसिकली मिल जाता है। इसके अलावा गाइस जो फोर यूज केस है वो है कैपिटल गेन का। जब आप यहाँ पे जो है बेसिकली गोल्ड के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए या फिर स्टॉक्स और म्यूचुअल फंड के अंदर यहाँ पे पर्सनल लोन को यूज में लेते हैं तो ध्यान रखिएगा कई लोग जो इसको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान लेते हैं, लेकिन रिसेंटली जो है गवर्नमेंट ने क्लैरिफाई किया है कि इन चीजों के ऊपर आपको कभी भी जो है डिडक्शन नहीं मिलने वाला है, यानी जो इंटरेस्ट का डिडक्शन है वो एज ए कैपिटल गेन के अंदर आप यूज में नहीं ले सकते। तो अल्टीमेटली अगर गाइस मैं समराइज करूं तो सिर्फ होम लोन के लिए, एजुकेशन लोन्स के लिए और loans on the electric vehicles आपको केवल टैक्स का बेनिफिट मिलता है, और लोन्स ऑन इलेक्ट्रिक जो व्हीकल है वो अब यहाँ पे इस साल से जो है डिसकंटिन्यू वगैरह हो चुका है। तो अल्टीमेटली आपके पास में केवल होम लोन, एजुकेशन लोन और केवल बिजनेस यूजेस में ही आप यहाँ पे टैक्स का बेनिफिट उठा सकते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि पर्सनल लोन का यहाँ पे प्रैक्टिकली टैक्स का बेनिफिट कहाँ पे मिलता है। और गाइस चीपर लोन्स के लिए एक बार वोल्ट मनी की साइट के ऊपर जाकर अपनी एलिजिबल लिमिट को यहाँ पे जरूर चेकआउट कीजिएगा, जहाँ पे आप म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट में बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर यहाँ पे पर्सनल लोन को अवेल कर सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.